Hello friends, welcome to my YouTube channel fundamental investor. इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम किसी स्टॉक के बारे में बात नहीं करेंगे, किसी कंपनी के बारे में बात नहीं करेंगे, बात करने वाले हैं ipo के बारे में। एब्सोल्युटली ये भी एक स्टॉक ही बनेगा और कंपनी ही है, बट स्टिल अभी लॉन्च होने वाली है। लगभग इसका ipo आ रहा है दो दिनों बाद, दो तीन दिनों बाद आ जाएगा। लगभग 14 जुलाई टू 16 जुलाई इसका ipo date है। और आप सभी को पता है zomato is a one of most biggest companies in India और बहुत बड़ा एक एंटरप्रेन्योर इससे बना है, एक बहुत बड़ी कंपनी आप सभी को पता है। इसके इन्वेस्टर्स पहले ही करोड़पति अरबपति बन चुके हैं। अभी बात करूंगा, यहाँ पे ipo आ रहा है, लगभग 76 का इनका बिड का प्राइस है, बहुत ज़्यादा नहीं है और लगभग लॉट साइज भी ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे क्या हम चांस ले सकते हैं, क्या हमें यहाँ पे मल्टीबैगर मतलब डबल टिबल पैसा हो सकता है क्या एक दिन में, जैसे कि श्याम मेटेलिक में हुआ था। बहुत सारे शेयर्स में ipo का ज़माना है और लगभग 2021-20 से तो ipo ने मचा दिया है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे पैसा कमाने का मौका दिया हुआ है पहले ही। सो अभी बात करते हैं zomato के बारे में। In this grey market they still come with ipo in loss 25% from last year. So ये चीज़ें भी हुई है जो कि आपको बताना ज़रूरी है कि उन्होंने लगभग पिछले साल से इस साल 25% का यहाँ पे जो इन इनका इनकम है वो कम हुआ है 25%। नाउ अभी अब बात करते हैं इस शेयर के बारे में या फिर इस ipo के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, वहाँ पे आपको मल्टीबैगर शेयर्स प्रोवाइड करवा मतलब मिल जाएंगे यार। बहुत सारे शेयर्स मैंने बताए हुए जो कि मल्टीबैगर शेयर साबित हुए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए। और मैंने एक और, जैसे कि आप सभी को कहा था कि मैं एक stock market को एक अलग stock market से रिलेटेड एक अलग चैनल बनाना चाहता हूँ, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको ट्रेनिंग दी जाएगी stock market की। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है, stock market training. अभी तक उस पर कोई वीडियो आई नहीं है, पर आज रात में वहाँ पे वीडियो आ जाएगी। बहुत ही क्वालिटी वीडियो है, एक ऐसा सीक्रेट, एक ऐसा इंडिकेटर जो कि आपको बहुत मदद करेगा आपके इन्वेस्टिंग या फिर ट्रेडिंग में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे अगर बिजनेस मॉडल देखा जाए कंपनी का, तो लगभग उन्होंने कहा है कि हमारे जो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स है वो आते हैं रेस्टोरेंट से, क्योंकि आप सभी को पता है फूड डिलीवरी इनका बिजनेस है और लगभग बहुत बड़ा इंडिया में बिजनेस है, ना कि इंडिया में 23 कंट्रीज़ में बिजनेस है और 552 सिटीज़ में इनका बिजनेस चलता है। यहाँ पे अगर बात की जाए, लोगों को लगता है सिर्फ फूड डिलीवरी करते हैं, बट नहीं, वो होटल्स के भी रिव्यू देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, customers use the platform to search, discover restaurant, read, write review, upload photos, order food, book table and make payments while dining out. So यहाँ पे देख सकते हैं एक ही नहीं, मतलब सेक्टर एक ही है पर थोड़ा सा अलग-अलग डिवीजन में वो बटे हुए हैं। सो, अगर बात किया जाए तो 75% of earning they come from food delivery. So अगर बात की जाए यहाँ पे मेजोरिटी ऑफ जो इनका पैसा आता है वो फूड डिलीवरी से आता है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, पूरा पूरा मैं आपको दे दूंगा, यहाँ पे सब है, यहाँ पे आप, आपको सिर्फ पढ़ना है और जानना है क्या करना है इस इन्वेस्ट मतलब, मतलब इसमें क्या हमें चांस लेना चाहिए, क्या इसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर इसमें इसका ipo फील करना चाहिए। हाँ या नहीं, मैं कभी ipo पे वीडियो बनाया नहीं, आपको पता है क्योंकि मुझे ज़्यादा ipo पसंद नहीं है, बट ये ipo थोड़ा अलग है और सबके नज़रों के सामने है क्योंकि बहुत बड़ा फेमस है, क्योंकि बहुत सारे जो मेरे व्यूअर्स है वो भी यहाँ पे ऑर्डर करते होंगे इससे और कुछ ना कुछ कस्टमर्स है इसके। सो अगर बात की जाए की नंबर्स की तो यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवरी पार्टनर्स है वो लगभग one lakh sixty nine thousand eight hundred and two है और अगर नंबर्स ऑफ रेस्टोरेंट्स देखे जाए तो three lakh eighty nine thousand nine hundred thirty two और food delivery restaurant one lakh forty eight thousand three hundred and four three hundred and eighty four है। सो यहाँ पे देखा जाए अगर प्रेजेंस देखा जाए इनका तो लगभग मैंने जैसे कहा five hundred and fifty two cities और अगर देखा जाए अदर 23 कंट्रीज़ में इंडिया को छोड़ के विद इंडिया 24 कंट्रीज़ हो जाती है, 24 कंट्रीज़ में सर्व कर रहे हैं, इतना बड़ा बिजनेस इनका है। अगर बात की जाए डेट कब है तब लग, देख सकते हैं लगभग 14 से 16 जुलाई। और अगर इश्यू साइज देखी जाए तो लगभग कितना पैसा इनको उठाना है, उनको कितने पैसे की ज़रूरत है। मार्केट में कभी भी ipo आता है तो याद रखिए अपनी हिस्सेदारी बेची जाती है। आप सिंपल सिंपल बात है, 100% से में जो भी इनकी हिस्सेदारी है as per the money, as per the issue size वो बेची जाएगी और वही पैसा वो लेंगे और लोगों को हिस्सेदारी देंगे। ये ये सिंपल थॉट है। बट देखा जाए तो 9,375 करोड़ के शेयर्स वो मार्केट में बेचेंगे और उनका पैसा अपनी कंपनी में लेंगे और उस चीज़ का वो क्या करने वाले हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। कोई चीज़ नहीं रहनी चाहिए भाई पीछे कि हाँ भाई वो इतना पैसा करेंगे क्या, इतना पैसा जमा करेंगे। तो एब्सोल्युटली ये मार्केट, ये ipo ओवर सब्सक्राइब ज़रूर होगा क्योंकि सबके ध्यान में होता है। लोग आजकल कंपनी के फंडामेंटल्स ने ipo कौन सा आ रहा है वो देखते हैं। तो अगर प्राइस बैंड इशू देखा जाए तो 72 से 76 से बहुत लोअर प्राइस है। इनके जो बड़े-बड़े लोग बैठे हैं उनको पता है भाई कि लोग इंडिया के शेयर प्राइस भी लोअर ही लेना पसंद करते हैं क्योंकि उनको पता है छोटे शेयर्स बड़ा प्रॉफिट ऐसा लगता है। So there is a misleading in this but still they are brilliant काम कर रहे हैं क्योंकि उनको पता है भाई शेयर्स छोटा रखेंगे तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा जमा होंगे। फेस इशू देखा जाए तो 1 रुपीज़ शेयर है जो कि बहुत कम है। अगर बात की जाए बीड लॉट ऑफ साइज तो 195 के यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। 195 शेयर्स एक लॉट में आपको शेयर्स मिल सकते हैं और आप यहाँ पे मल्टीपल ऑर्डर्स भी डाल सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर हम कैलकुलेशन ले लें कि आपको कितना पैसा लगेगा इसके ipo को खरीदने के लिए, क्योंकि लॉट वाइज खरीदना है, सो देख सकते हैं लगभग यहाँ पे 72 और 76, हम 74 रुपये पकड़ लेते हैं बीच का एक नंबर, और अगर कैलकुलेट करते हैं 195 से तो अराउंड 14,430 रुपीज़, मतलब नियर फिफ्टी के पकड़ लीजिए, फिफ्टी के आपको लगेंगे इसको बाय करने के लिए, एक लॉट बाय करने के लिए। आपको ज़्यादा लॉट बाय करने हैं तो बाय कर सकते हैं। वाइल सेवेंटी फाइव ऑफ परसेंट, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं जो 75% जो इनवे इसमें बाइंग होने वाला है वो लगभग रिजर्व्स पहले से ही है। क्वालिटी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स बायर के लिए, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्ट के लिए bid up to 15% of offer share, retail investor के लिए सिर्फ 10% यहाँ पे दिए गए। यहाँ पे भी जो होने वाला है, मतलब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो ipo आया है उसमें भी इन्होंने अलग डिवीजन बना दिया है। 75% यहाँ पे क्वालिफाइड, मतलब जो क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स है उनके लिए है, इंस्टीट्यू नॉन इंस्टीट्यूशनल्स के लिए 15% है और सिंपल इन्वेस्टर्स के लिए, जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं उनके लिए 10% यहाँ पे दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक इन्होंने एक फ्यूचर एजम्पशन, फ्यूचर के बारे में बात की है और वो बहुत क्वालिटी बात है, मुझे भी अच्छी लगी। मैंने सिंक्लेयर होटल भी एक रिकमेंडेड किया था, 75, 82, 83 रुपये पर चल रहा है, अब भी अभी रिकमेंडेड किया था, बहुत दिन नहीं हो गया, मुझे बहुत क्वालिटी स्टॉक लगता है वो। सो उनके बारे में भी कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों ने होल्ड किया, तो उनको देखो यहाँ पे क्या कहा इन्होंने। देयर इज इंडिया में सिर्फ एट टू नाइन परसेंट लोग ही फूड कंजम्पशन करते हैं थ्रू रेस्टोरेंट्स। कौन कहता है? को फाउंडर ऑफ zomato गौरव गुप्ता। अभी इनका कहना सिंपल है कि भाई जब सिंगापुर में 90% लोग संडे एंड सैटरडे जाते हैं होटल्स रेस्टोरेंट्स में खाने को, तो मुझे लगता है एट नाइन परसेंट सिर्फ अगर इंडिया में कंजम्पशन हो रहा है तो आगे भविष्य में बहुत ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे एक्सपेक्ट की जा सकती है। और सभी को पता होगा ही वो, क्योंकि भाई इंडिया के रेस्टोरेंट्स अलग अलग लेवल्स पे जा रहे हैं, पहले के जैसे नहीं रहे, अभी बहुत क्वालिटी यहाँ पे सर्विस दी जा रही है और अच्छा लगता है भाई। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे लगभग वो ग्रोसरी भी चालू करने वाले हैं, जिसके लिए वो लगभग 100 मिलियन इन्वेस्टमेंट्स की कम, मतलब 100 मिलियन इन्वेस्टमेंट्स ला रहे हैं। सो एज वी एक्सपेक्ट की कंपनी बहुत बड़ी है और बहुत ग्रोथ कर सकती है, but but one thing we need to analysis, company has been down from last year 25%. Still company is in not good in balance sheet, क्योंकि लॉस हो रहा है तो यहाँ पे लोग घर पे बैठ के ऑर्डर करना चाहते हैं आजकल और ये उनको मौका दे रहे हैं। बट स्टिल अगर बैलेंस शीट देखी जाए तो थोड़ी डाउन है। बट मेरा कहना भाई कोरोना वायरस था, पिछले साल पेंडेमिक था, कुछ ऑर्डर्स भी नहीं दे सकते थे आप बाहर से, और बहुत सारी दिक्कतें भी यहाँ पे डेली बेसिस पे हो रही थी। कंपटीशन भी है स्विगी, ये ऑर्डर वो ऑर्डर, दुनिया भर का Panda foods and all on all. But still I was a very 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 bullish on this stocks, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि मार्केट में लोगों के सेंटिमेंट्स पढ़ो, खुद के सेंटिमेंट कंट्रोल करो, पर मार्केट में लोगों के सेंटिमेंट्स अगर आप पढ़ लिए तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। जैसे कि मैं कहता हूँ common sense investing, common sense trading, ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि इसमें हमें ipo ज़रूर यहाँ पे फील करना चाहिए। मैं कभी भी किसी ipo पे बुलिश नहीं होता, आप सभी को बताओ, भले वो लगभग 100 टाइम्स गेन कर दे, बट आई डोंट केयर, क्योंकि उसको मार्केट का एक्सपीरियंस नहीं होता। मार्केट में आने के बाद बहुत अलग भी बिहेवियर किया जाता है। जैसे कि एक नया नया लड़का जब स्टॉक क्लास में आता है तो उसके साथ कैसे बिहेवियर किया जाता है, like you are not with us, तो बाहर से आया है भाई, अभी हमारे में आने में टाइम लगेगा, उसको फ्रेंड जोन जल्दी नहीं किया जाता। जस्ट लाइक I P Os उन्हें जल्दी यहाँ पे मौके नहीं दिए जाते। आफ्टर ipo, ये ipo हो जाने के बाद आपको तुरंत के तुरंत निकलना है, उसमें रुकना नहीं है, क्योंकि आईपीओज की हिस्ट्री रही है किसी भी शेयर की प्राइस अगर ipo यहाँ पे होती है तो लोग यहाँ पे पहुँचाते हैं, पर उसको थोड़े दिनों बाद यहाँ पे ही देखा जाता है। जैसे कि हमारे यहाँ बर्गर किंग हो गया और ऑल एंड ऑल बहुत सारे stocks वो अगेन रेड में ही क्लोज होते हैं इवन आफ्टर टू और थ्री मंथ्स। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे भी इसके साथ भी ऐसे हो सकता है, क्योंकि लोग आईपीओ में स्टार्टिंग में प्रॉफिट करते हैं और लास्ट में बुक करके निकल जाते हैं। आपको भी वही करना है, प्रॉफिट लेना है और निकल जाना है, भले वो ट्वेंटी परसेंट, फोर्टी परसेंट या फिर वन हंड्रेड परसेंट तक का ना हो जाए, ठीक है, कितना भी हो जाए आपको सिर्फ बाय करके निकल जाना है, ज़्यादा देर तक नहीं रुकना है, नहीं तो कभी-कभी लोअर सर्किट भी लग सकते हैं, फिर बेचने तक का टाइम नहीं मिलेगा, <clears throat> फालतू में जो प्रॉफिट है वो भी लॉस में चले जाओगे। तो मुझे लगता है यही तक सही होगा, आप अगर उतना करें तो। मुझे लगता है मैंने बहुत सारा एक्सप्लेन कर चुका हूँ और आज के लिए इतना ही। मिलता हूँ कल के वीडियो में, तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, वहाँ पे आप ज्वाइन हो सकते हैं, और दूसरा चैनल stock market training, उसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ ज्वाइन एंड एंजॉय मेरे दोस्तों।